थायरॉयड की प्रॉब्लम से बच्चे में भी आनुवांशिक प्रॉब्लम हो सकती है, जिसको हम बोलते हैं कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म, बच्चे में भी हो सकता है। अगर आपको थायरोटॉक्सिकोसिस है उस केस में जो मेडिसिन चलती हैं वो प्रेगनेंसी के लिए अलग चलती हैं और नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स के लिए अलग चलती हैं। थायरॉयड एक ऐसी प्रॉब्लम है जो सही में प्रेगनेंसी मतलब रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप में काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है और उससे रिप्रोडक्शन में प्रॉब्लम होती है। अब रिप्रोडक्शन को हम दो पार्ट में डिवाइड करें, एक कंसेप्शन मतलब कि कंसीव करने में, बच्चा ठहरने में, और दूसरा उसको कैरी ऑन करने में। थायराइड दो प्रकार का होता है, एक थायराइड का एक्सेस होता है और एक थायराइड की कमी होती है बॉडी में। जब कमी होती है बॉडी में तो उसके दूसरे तरह के सिम्टम्स आते हैं और एक्सेस होते हैं तो भी दूसरे तरह के सिम्टम्स आते हैं, पर दोनों ही प्रेगनेंसी के लिए अवरोधक होते हैं, इसलिए दोनों का ट्रीटमेंट ज़रूरी है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ये देखना ज़रूरी है कि ये थायराइड की प्रॉब्लम क्यों हुई है, मींस कि आपको डेफिशिएंसी है, उस चीज़ की कमी है इसलिए हो रही है। दूसरी चीज़ ये है कि आपके बॉडी में कोई और ऑटो इम्यून प्रॉब्लम है, उसकी वजह से थायराइड की प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कुछ सिंड्रोम्स होते हैं, जैसे हाशिमोटोज होते हैं, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। तो इसमें सबसे पहले पेशेंट के ब्लड के तो टेस्ट होते ही हैं, जो नॉर्मल टेस्ट होते हैं TSH, FT3, FT4 के। इसके अलावा हमें थायराइड ग्लैंड का भी अल्ट्रासाउंड होता है, एक नॉर्मल अल्ट्रासाउंड होता है, दूसरा उसके बाद हम उसको न्यूक्लियर अपटेक करके भी देखते हैं अगर आगे कोई प्रॉब्लम आती है। इसमें अगर आप कंसेप्शन की बात करें तो कंसेप्शन में एज सच अगर थायराइड की सिर्फ डेफिशिएंसी होती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती कंसीव करने वाले पार्ट में, लेकिन अगर ऑटो इम्यून कॉजेज होते हैं तब डेफिनेटली प्रॉब्लम आती है कंसेप्शन में भी। इसको ट्रीट करने के लिए हम तरह तरह की मेडिसिन देते हैं और एक तरह से बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है उसको सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। पेशेंट के लाइफस्टाइल चेंजेस करते हैं, उनको डाइटिशियन से मिलने को बोलते हैं। उसमें पेशेंट को बताया जाता है कि कौन सी जो मतलब खाने की पदार्थ हैं वो हाइपोथायरॉयडिज्म या हाइपरथायरॉयडिज्म कॉज करती हैं। सेकेंडली, अगर पेशेंट कंसीव हो गया, पेशेंट अक्सर कंप्लेन करते हैं जिनको थायराइड की प्रॉब्लम होती है कि कंसेप्शन हो गई है लेकिन उनको बार बार रिकरेंट मिसकैरेज हो रहा है, तो थायराइड की प्रॉब्लम से आपको मिसकैरेज हो सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि थायराइड की प्रॉब्लम से बच्चे में भी आनुवांशिक प्रॉब्लम हो सकती है, जिसको हम बोलते हैं कंजेनाइटल हाइपोथायरॉयडिज्म, बच्चे में भी हो सकता है। और गॉइटर जिसको आप सुने होंगे, घेघ, मतलब बहुत बड़ा थायराइड बाहर निकला हुआ, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले पेशेंट को इसलिए ध्यान रखना चाहिए कि सबसे पहले आपको ये डायग्नोस कराना ज़रूरी है कि आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो किस प्रकार की है, मीन्स आपको हाइपोथायरॉयडिज्म है या हाइपरथायरॉयडिज्म है। सेकेंडली ये देखना पड़ेगा कि ये प्रॉब्लम किस वजह से हुई है, क्या ये अनएक्सप्लेन्ड है या ऑटो इम्यून कॉज है या फिर कोई डेफिशिएंसी की वजह से है, और उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट यानी प्रॉपर मेडिसिन से ट्रीटमेंट होनी ज़रूरी है।
थर्ड, अगर आपको थायरोटॉक्सिकोसिस है उस केस में जो मेडिसिन चलती हैं वो प्रेगनेंसी के लिए अलग चलती हैं और नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स के लिए अलग चलती हैं। तो ये भी आपको देखना बहुत ज़रूरी है कि क्या आप उस ड्रग्स पे हो जो आप प्रेगनेंसी में खा सकते हैं, क्योंकि अगर आप दूसरे ड्रग्स पे हैं तो उससे आपको वापस चेंज करना पड़ता है। अगर आप प्रेग्नेंट हो गए तो एबॉर्शन होने के रिस्क है, इसलिए आपको स्ट्रिक्ट कंट्रोल ऑफ थायराइड बहुत ज़रूरी है। और प्रेगनेंसी के दौरान जो थायराइड की रिक्वायरमेंट होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है थायराइड हार्मोन की। तो इसलिए ये नहीं है कि अगर आप प्रेगनेंसी के पहले उस डोज पे अगर आप ओके थे तो अभी भी आप उस डोज पे ओके हो गए, ऐसी नहीं है। तो इसीलिए पेशेंट्स को हर केस में थायराइड को जो स्पेसिफिक डॉक्टर्स होते हैं और जो आपकी गायनी की डॉक्टर है जो प्रेगनेंसी देख रही हैं उनसे साथ में कंसल्ट करना बहुत ज़रूरी है।